सो हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका एक फिर से नए वीडियो में। इस वीडियो में हम देखते हैं कि जो अध्याय सेकंड होता है इसका लास्ट टॉपिक बचा है, इसमें अपन को पढ़ना होगा इनके बारे में, जो कि सोडियम हाइड्रोक्साइड, विरंजक चूर्ण, बेकिंग सोडा, इसके बाद धोने का सोडा, इसके बाद आप प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। तो इनके बारे में अपन को पढ़ना है। तो सबसे पहले अपन स्टेप बाय स्टेप इसको पढ़ेंगे, तो देखिए ध्यान से वीडियो को लास्ट तक, ठीक है। सबसे पहले अपन बात करते हैं यहाँ पर जो कि इनको मिलाया गया है साधारण नमक से, यानी कि NaCl होता है उससे जो उत्पन्न होंगे रसायन, ठीक है। तो NaCl जो होता है साधारण नमक से रसायन कौन कौन से होंगे, ठीक है। तो पहला हो जाता है इसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसका सूत्र होता है NaOH, ठीक है। सोडियम हाइड्रोक्साइड जिसका सूत्र क्या है, NaOH। सेकंड है विरंजक चूर्ण, इसका सूत्र हो जाता है CaOCl2, ठीक है, CaOCl2। इसके बाद हम बात करेंगे बेकिंग सोडा की, तो बेकिंग सोडा का सूत्र होता है NaHCO3। इसके बाद धोने का सोडा का सूत्र है Na2CO3 10H2O, ठीक है। ये बीच में डॉट है, जल के अणु कितने, Na2CO3 के साथ में 10, ठीक है, 10 जल के अणु है, तो वो धोने का सोडा हो जाएगा। इसके बाद हम प्लास्टर ऑफ पेरिस की बात करेंगे, CSO4 dot half S two O, इसमें इसके साथ में कैल्शियम सल्फेट के साथ में आधा जल का अणु है, ठीक है। तो इनके बारे में अपन को क्या करना होगा, पढ़ना होगा। सबसे पहले अपन बात करेंगे कि वो होते क्या है, इसका निर्माण कैसा होता है, इसके बाद अपन इसकी रिएक्शन देखेंगे और लास्ट में उपयोग देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अपन शुरू करते हैं जो कि है सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसका सूत्र क्या है, NaOH। सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, इसका सूत्र NaOH है। ये कैसे बनता है तो समझिए ध्यान से। सोडियम क्लोराइड, जैसा ये डेफिनेशन कह रही है वैसा आप उनको करना है। सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्लोराइड का सूत्र होता है NaCl। क्या होता है, NaCl। के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, के जलीय विलयन से अर्थात जल H2O में विद्युत धारा प्रवाहित करने से करने पर यह वियोजित होकर, मतलब टूट करके, टूट कर या वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि NaOH, इसमें अपन विद्युत धारा प्रवाहित की तो ये टूट करके NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड उत्पन्न करता है। इस प्रक्रिया को अपन कहते हैं क्लोर क्षार प्रक्रिया। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिए भैया, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है क्लोर क्षार प्रक्रिया, ठीक है। IMP है, इसको ध्यान रखिए, क्लोर क्षार प्रक्रिया क्या होती है। सबसे पहले अपन क्या करेंगे, NaCl लेंगे, फिर एक जल लेंगे, उस जल के अंदर अपन NaCl डालेंगे, फिर अपन क्या करेंगे, विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे। तो इससे क्या होता है, जो आपका NaCl होता है वो टूट करके NaOH में कन्वर्ट हो जाता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है। इसके साथ में Cl बचा है वो आपकी गैस Cl2 के रूप में अलग होगी। बाकी अपन क्या करेंगे, अगर दो NaCl का अपन मोल लेते हैं तो यहाँ पर दो H2O के मोल लेने पड़ेंगे, तो यहाँ से आपके NaOH के भी कितने मोल प्राप्त हो जाएंगे, दो।
बाकी सी एल टू और यहाँ से आपका हाइड्रोजन जो बचेगा वो एच टू के रूप में अलग होगा, ये वाला, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर रिएक्शन हो जाती है, समझ में आ चुका होगा। ये है आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, ये हो जाएगा आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, इसके बारे में इनको बारे में बताता हूँ ये तीन क्या चीज़ होती है, ठीक है। देखिए एनोड पर होगा C L two gas, cathode पर होगा एच टू गैस, कैथोड के पास एन ए ओ एच विलयन बनता है। अभी ये क्या है भाई, तो अभी आपने जस्ट पढ़ा है क्लोर क्षार प्रक्रिया। क्या पढ़ी है? क्लोर क्षार प्रक्रिया, ठीक है। इसमें होता क्या है, ये मैं एक रफ डायग्राम के माध्यम से आपको समझा रहा हूँ, है ना, रियल में नहीं है तो इसको थोड़ा सीरियस नहीं लेना है, मतलब इसको समझ जाना है कैसा है क्या होता है, ठीक है। तो अपने सबसे पहले एनोड क्या होता है इसके बारे में समझना पड़ेगा। तो अपन क्या करते हैं, एक रॉड लगा देते हैं, जिस धातु की रॉड लगाएंगे उसी के विलयन में अपन डुबाते हैं, तो वो एक इलेक्ट्रोड कहलाता है, ठीक है। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे कि यहाँ पर एक इलेक्ट्रोड ये रहा, एक इलेक्ट्रोड ये रहा, उसके अंदर अपन ने क्या किया है, N A C L plus H two O भर दिया अपन ने, फिर इसको बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। यहाँ पर कुंजी लगा देते हैं समझने के लिए। विद्युत धारा प्रवाहित करेंगे, ये टूटेगा, तो आपका जो एन ए सी एल होता है उसमें से टूट करके बनाएगा एन ए प्लस और सी एल माइनस। अब मुझे बताइए जो सी एल माइनस होता है वो होगा कैसा, नेगेटिव। अपन के पास यहाँ पर दो इलेक्ट्रोड हैं, ये मान लीजिए एनोड है और एनोड होता है प्लस, ये मान लीजिए आपका कैथोड है, तो कैथोड होता है आपका माइनस, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस वाला किधर जाएगा, प्लस की ओर जाएगा, तो आपका सी एल होता है वो किसकी ओर जाएगा, एनोड की ओर। तो आपकी जो सी एल टू गैस बनेगी वो एनोड की ओर जाएगी, एनोड पर जाती है, ठीक है। बाकी आपका एन ए प्लस होगा तो प्लस किसके पास जाएगा भाई साहब, माइनस के पास, और माइनस कौन है आपका कैथोड, तो कैथोड पर आपका हो जाएगा एच टू गैस। बाकी यहाँ पर आपका कैथोड होता है उसी के पास में क्या बनना स्टार्ट होगा, एन ए ओ एच बनना स्टार्ट होगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर होता है कि एनोड होता है उस पर आपका सी एल टू गैस होगी और कैथोड पर आपकी जाएगी H two gas, and cathode के पास ही यहाँ पर अपन का बनना लगेगा इससे एन ए ओ एच, क्या बनना लगेगा, एन ए ओ एच, ठीक बात है, सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब इसका उपयोग होता है, इसको आप देखिए। तो दोस्तों यहाँ पर सोडियम जो हाइड्रोक्साइड होता है इसका उपयोग देखिए, जो कि H2 जो होता है ना उसका उपयोग करते हैं ईंधन मार्गरीन में, ठीक है। H2 जो आपकी अभी गैस देखी थी हमने, जो कैथोड पर जाती है वो कौन सी H2 gas होती है, वो H2 gas, इसका उपयोग ईंधन मार्गरीन में किया जाता है। बाकी HCl होता है, इसका उपयोग इस्पात की सफाई औषधियों में किया जाता है। इसका अपन बात करेंगे Cl2 की, तो Cl2 होता है उसका उपयोग जल की स्वच्छता, PVC, पॉलीवाइलिन क्लोराइड और CFC क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इसमें इसका उपयोग किया जाता है। एंड अगर अपन बात करेंगे NaOH की, तो NaOH होता है इसका उपयोग धातुओं से ग्रीस को हटाने के लिए इसका उपयोग करते हैं, साथ में साबुन है, कागज़ निर्माण में भी इसका उपयोग किया जाता है। इसके बाद अपन बात करेंगे C L two plus N O H, इसको अपन विरंजक के रूप में घरेलू विरंजक और वस्त्र विरंजक के लिए इसका उपयोग किया जाता है जब दोनों को मिलाएंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब दोस्तों सेकंड देखिए, सेकंड है आपका विरंजक चूर्ण, जिसका सूत्र होता है C A O C L two, ठीक है। शुष्क भुजे हुए जो चूना होता है C A O H whole twice calcium hydroxide पर क्लोरीन की क्रिया करने से, देखिए अपने पास है C A O H whole twice जो कि शुष्क भुजा हुआ चूना, उस पर अपन क्या करते हैं सी एल टू की अभिक्रिया करवाते हैं, इस पर अपन क्रिया करवाते हैं, तो यहाँ से आपका बनेगा C A O C L two और साथ में जल का अणु बाहर होगा। ये है आपका विरंजक चूर्ण। क्या है? विरंजक चूर्ण, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका निर्माण होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्योंकि यहाँ पर आपके पास दो OH हैं, क्योंकि OH होल ट्वाइस, यहाँ पर आपके पास कितने Cl हैं? दो, ठीक है। ये दो Cl होंगे वो इस पर जो आपका कैल्शियम होता है उस पर जुड़ेंगे। बाकी यहाँ से आपका एक H और एक आपका OH, ये H2 बन के बाहर निकल जाएगा और एक ऑक्सीजन जो बचेगा वो बीच में रह जाएगा। तो यहाँ से आपका एक तो C A O C L two बन जाएगा जो कि विरंजक चूर्ण, बाकी जल का अणु अलग होगा। तो आपने देखा कि विरंजक चूर्ण का निर्माण कैसा होता है। जब अपन शुष्क भुजे हुए चूने पर क्लोरीन गैस होती है इसके अभिक्रिया करते हैं या क्रिया करवाते हैं तो इससे आपका विरंजक चूर्ण का निर्माण होता है। इसका उपयोग पढ़ लीजिए जो कि विरंजक चूर्ण के उपयोग क्या होते हैं उसके बारे में, ठीक है।
तो दोस्तों विरंजक चूर्ण होता है, इसका उपयोग देखिए वस्त्र उद्योग में सूती व लिनेन होता है उसके विरंजक के लिए इसका उपयोग करते हैं अपन, ठीक है, विरंजन के लिए इसका उपयोग करते हैं। इसके बाद सेकंड हो जाएगा कागज की फैक्ट्री में लकड़ी के मज्जा के विरंजन के लिए इसका उपयोग किया जाता है। तीसरा हो जाएगा रासायनिक उद्योगों में एक उपचायक के रूप में इसका उपयोग करते हैं, ठीक है, मतलब ऑक्सीकरण करने के लिए। इसके बाद अपन बात करेंगे चौथा, पीने वाले जल को जीवाणु से मुक्त करने के लिए रोगाणुनाशक के रूप में अपन जो कि विरंजक चूर्ण होता है इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा विरंजक चूर्ण का प्रयोग। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताना है, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर, कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो जय हिंद, वंदे मातरम, और स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है।